Hello everybody, I hope आप सब हेल्दी होंगे। मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Welcome back to Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ हर क्लास हर सब्जेक्ट की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो CBSE बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो। आपको हर क्लास हर सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे, साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो हमारी class 11th biology unit number 3, that is cell structural and functions. ठीक है, तो हम cell के स्ट्रक्चर एंड फंक्शंस के बारे में बात करेंगे। तो हम इस यूनिट में the cell unit of life पढ़ने वाले हैं। चैप्टर नंबर 8 है आपकी ncert में ये, और हम cell चैप्टर का यहाँ पर chapter overview, मतलब इस चैप्टर में cell चैप्टर में हम क्या-क्या चीज़ें कवर करने वाले हैं, the unit of life में हम क्या-क्या चीज़ें कवर करने वाले हैं और introduction पार्ट आपको क्या समझाना चाहता है, ये सब कुछ हम कवर करेंगे। I hope अभी तक आप सब बच्चों ने, जितने भी बच्चे स्टूडेंट्स हैं, उन्होंने वीडियो को लाइक कर दिया होगा और अपने दोस्तों को, भाई बहनों को और पड़ोसियों को लिंक शेयर कर दी होगी, तो वो भी अपने साथ साथ पढ़ाई कर सके, राइट। चलिए तो बढ़ते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं chapter overview में कि हम इस चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक कवर करने वाले हैं और उनका सीक्वेंस क्या होगा, राइट। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि cell क्या होता है, एक्चुअली cell है क्या, cell किससे मिलकर बना होता है। तो what is cell सबसे पहला टॉपिक है हमारा इस चैप्टर का, राइट। तो हम क्या पढ़ेंगे कि cell क्या होता है, राइट। Then cell theory कि, अ, cell जो है इसके बारे में क्या थ्योरीज दी गई, किसने, अ, थ्योरी दी थी cell की, ये सब कुछ पढ़ेंगे। शील्डन एंड श्वान के बारे में हम पढ़ेंगे। Then हम ओवरव्यू पढ़ेंगे cell का कि cell जो है उसमें क्या-क्या चीज़ें होती है, अ, किस में cell को देखा गया सबसे पहले। फिर हम पढ़ेंगे प्रोकैरियोटिक cell के बारे में कि प्रोकैरियोट का जो cell होता है, है ना, बैक्टीरिया का जो cell होता है उसमें जो कवरिंग है, आउटर कवरिंग है, वो किसकी बनी होती है, कितनी कवरिंग होती है, साइटोसोल क्या होता है, इसमें मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स होते हैं या नहीं होते, तो ये सब पढ़ेंगे। फिर हम यूकैरियोटिक cell में प्लांट cell और एनिमल cell पढ़ेंगे। यहाँ पर हम बैक्टीरियल cell के बारे में पढ़ेंगे। प्रोकैरियोटिक cell में हम बैक्टीरियल cell के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में पढ़ेंगे? Bacterial cell. फिर हम पढ़ेंगे यूकैरियोटिक cell में plant cell and animal cell.
फिर हम पढ़ने वाले हैं <coughs> सॉरी एक्सक्यूज मी, फिर हम पढ़ने वाले हैं ncert सॉल्यूशन। ये हमारा यहीं पर खत्म होता है। इसमें हम देखिए जब cell पढ़ेंगे तो cell के अंदर हम पढ़ेंगे कि जेनेटिक मटेरियल क्या होता है, राइट, सेलुलर बैरियर क्या है, साइटोसोल क्या है, ये सब कुछ हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पर हम क्या पढ़ने वाले हैं, जेनेटिक मटेरियल दोनों में, सेलुलर बैरियर जिसे हम सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं, सेलुलर बैरियर। फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे क्या, साइटोप्लाज्म या साइटोसोल। तो यहाँ पर तो हम क्या बोलेंगे, साइटोप्लाज्म, क्योंकि यूकैरियोटिक cell है। वहीं पर प्रोकैरियोटिक cell में मैं क्या बोल दूं, genetic material, cellular barrier and cytosol. क्या बोलेंगे हम, साइटोसोल, राइट। फिर यहाँ पर हमारा थ्योरी पार्ट कंप्लीट होता है। उसके बाद हम ncert सॉल्यूशंस करेंगे, multiple choice question, most important questions and complete chapter revision. ऐसे हम इस पूरे चैप्टर को कवर करने वाले हैं। तो चलते हैं introduction पार्ट पे। पहले से पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से, बिना किसी देरी के स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए तो देखते हैं, when you look around you see both living and non living things. तो भाई जहां पर अभी आप बैठे हो, बैठकर वीडियो देख रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो, तो अपने आसपास आप देखिए थोड़ा सा, है ना, तो आपको कुछ चीज़ें कैसी दिखेगी लिविंग, कुछ चीज़ें नॉन लिविंग दिखेगी। तो आप कैसे बोल पाओगे कि ये लिविंग है या नॉन लिविंग है, राइट। तो जैसे कि आपको आपके डेस्क दिख रही होगी, चेयर दिख रही होगी, आपका रूम है तो आपको बेड भी दिख रहा होगा, एक मिरर दिख रहा होगा, तो ये सारी चीज़, फैन दिख रहा है, तो ये सारी चीज़ें क्या हो गई, नॉन लिविंग। वहीं पर आपने देखा कि आपके रूम में एक मच्छर है, ठीक है, एक बीटल है, तो ये जो चीज़ें हैं ये क्या हो जाएगी, ये जो ऑर्गेनिज्म है ये क्या हो जाएंगे, लिविंग। तो आपने किस बेसिस पर इसको लिविंग और नॉन लिविंग कहा, राइट। तो किसी भी चीज़ को, किसी भी ऑर्गेनिज्म को या किसी भी मटेरियल को हम लिविंग या नॉन लिविंग कब कहेंगे, अगर वो जो ऑर्गेनिज्म है, जो थिंग है, वो किससे बनी है, cell से बनी है, मतलब वो लिविंग है। और अगर cell नहीं है तो वो क्या हो जाएगा, नॉन लिविंग। तो इनका कहना, when you look around you see both living and non living things. तो आपने दोनों चीज देख ली, लिविंग थिंग भी देख ली एंड नॉन लिविंग थिंग भी देख ली, ठीक है। क्या देखा, क्या लिविंग, कौन नॉन लिविंग है, तो ये तो अपन बचपन से पढ़े आ रहे हैं, है ना, बचपन से पढ़ते हैं कि नहीं, क्या चीज़ है लिविंग है, क्या चीज़ नॉन लिविंग है। You must have wondered and asked yourself, तो आपको ऑब्वियस सी बात है क्यूरियोसिटी आई होगी कि ऐसा क्यों भाई, कोई लिविंग क्यों है और कोई नॉन लिविंग क्यों है। तो what is living is that makes an organism living, है ना। ऐसी क्या चीज है जो ऑर्गेनिज्म को लिविंग बना रही है, और what is it that an inanimate thing does not have which a living thing has, ठीक है। और ऐसी क्या चीज नॉन लिविंग में नहीं है जो कि लिविंग में है, ठीक है। तो आपको ऑब्वियस सी बात है क्यूरियोसिटी आ ही रही होगी कि इसे हम लिविंग क्यों बोल रहे हैं और इसे हम लिविंग क्यों नहीं बोल रहे हैं, इसमें ऐसी क्या चीज़ नहीं है जो लिविंग में है और जो लिविंग में है वो क्या चीज़ है। तो ये सारी चीज़ें हमारे अंदर क्या पैदा करती है, क्यूरियोसिटी। तो जानते हैं कौन सी चीज़ लिविंग को लिविंग बनाती है, कौन सी चीज़ लिविंग को लिविंग तो बनाती है बट नॉन लिविंग को लिविंग कब बना सकती है, राइट। चलिए तो ये चीज़ें हम जानते हैं। तो देखिए the answer to this is the presence of basic unit of life, है ना। हम लिविंग किसी को कब बोल रहे हैं जल्दी बताइए। अगर उस चीज में, उस थिंग में क्या है, बेसिक यूनिट है, लाइफ की बेसिक यूनिट है जिसे हम cell कहते हैं, राइट। तो आपसे अगर पूछा जाए कि लिविंग नॉन लिविंग को आप कैसे डिफाइन करोगे, cell है तो लिविंग है, cell नहीं है तो नॉन लिविंग है। सिंपल सी बात। अगर आपसे बोला जाए कि लिविंग नॉन लिविंग को एक शब्द में बताओ, cell है तो लिविंग है, cell नहीं है तो नॉन लिविंग है। Non cellular thing non living, cellular thing living, right. तो यहां पर उन्होंने क्या बोला है कि इसका आंसर क्या है, cell in all living organism, ठीक है। तो बेसिक यूनिट क्या है लिविंग की, cell. क्या है, cell. ओके, अब ऑर्गेनिज्म जो है वो सिंगल cell भी हो सकता है और मल्टी cell भी हो सकता है। तो देखिए all organism are composed of cells. तो सारे के सारे जो ऑर्गेनिज्म है जिन्हें हम लिविंग कह रहे हैं वो किससे बने हुए हैं, cell से बने हुए हैं। किससे बने हुए हैं, cell से बने हुए हैं। अब देखिए some are composed of single cell, कुछ ऑर्गेनिज्म जो है एक cell से बने होते हैं। तो देखिए यहां पर हम बात करते हैं सबसे पहले लिविंग एंड नॉन लिविंग। तो ठीक है, यहां पर हमने देखा लिविंग एंड नॉन लिविंग, ठीक है। तो लिविंग मतलब सेल्यूलर, लिविंग मतलब सेल्यूलर, सेल्यूलर का मतलब क्या होता है, cell प्रेजेंट। नॉन लिविंग का मतलब नॉन सेल्यूलर, राइट। तो यहां सेल्यूलर का मतलब क्या है जल्दी बता दीजिए। यहां पर सेल्यूलर का मतलब है cell प्रेजेंट। क्या है, cell प्रेजेंट। नॉन सेल्यूलर का मतलब क्या है, cell एब्सेंट। क्या है, cell एब्सेंट, राइट।
क्लियर है? इतना समझ में आया? तो ये तो किसको डिफाइन कर दिया, लिविंग एंड नॉन लिविंग को। cell प्रेजेंट मतलब लिविंग, cell एब्सेंट मतलब नॉन लिविंग। इतना क्लियर है? अब हम बात करते हैं किसकी, ऑर्गेनिज्म की। किसकी बात करते हैं? ऑर्गेनिज्म की। तो ऑर्गेनिज्म दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं यूनिसेलुलर, दूसरे मल्टी सेलुलर, राइट, जैसे कि हम हैं। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लिया, आगे बढ़े तो देखिए हम बात कर रहे हैं किसकी, ऑर्गेनिज्म। ऑर्गेनिज्म कैसा होता है जल्दी बताइए, ऑर्गेनिज्म कैसा होता है? लिविंग होता है। कैसा होता है? लिविंग, राइट। क्यों लिविंग है? क्योंकि इसमें क्या है, cell है। क्या है? cell है। तो अब ऑर्गेनिज्म जो है वो कितने टाइप का है? दो टाइप का। एक है यूनिसेल्युलर, क्या है? यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म। क्या है? यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म। दूसरा है मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। क्या है? मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। ठीक है, यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म का मतलब क्या है? यूनी का मतलब क्या होता है बेटा? यूनी का मतलब होता है वन। यूनी का मतलब क्या है? वन। और सेलुलर का मतलब क्या है? cell. यहां पर मल्टी का मतलब है मैनी और सेलुलर का मतलब है cell, राइट। तो यहां पर मैं क्या बोल रही हूं, यहां पर बोल रही हूं ऑर्गेनम, organism, organism composed of, composed of single cell. तो इसे हमने क्या बोला, लिखा होगा यहाँ पर, ये बोल रहे हैं कि, अ, some are composed of single cell, जिसे हमने यूनिसेलुलर बोला। यहाँ पर organism composed of many cell, ठीक है, जिसे हम क्या बोलते हैं, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म, राइट। तो यहाँ पर यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, जल्दी बताइए, एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? अमीबा, पैरामीशियम, ठीक है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आ, हम बात करें, कुछ भी बात कर ले, ह्यूमन, ठीक है, डॉग, कैट एक्सेट्रा, ठीक है, राइट। तो ये क्या हो जाएंगे, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। इतना क्लियर है या नहीं, जल्दी बताइए। तो इन्होंने क्या बोला है, while other like us composed of many cells are called multicellular organism. जैसे कि हम हमारी बात करें तो हमारी जो बॉडी है ट्रिलियंस ऑफ सेल से मिलकर बनी हुई है, राइट। तो हमारे अंदर बहुत सारे सेल्स हैं, तो हम कैसे हो गए, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। क्या हो गए, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। याद रखना यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में डिवीजन ऑफ लेबर प्रेजेंट नहीं होता, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में डिवीजन ऑफ लेबर प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो अगर चाहो तो आप लिख सकते हो यहीं पर, वैसे मैं पढ़ाऊंगी आगे आपको ये, ठीक है, ये चीज पढ़ाऊंगी मैं आपको। तो यहां आप लिख सकते हो डिवीजन ऑफ लेबर एब्सेंट, और यहां पर क्या होता है, डिवीजन ऑफ लेबर प्रेजेंट। यहां क्या बोलूंगी मैं, division of labour present. Division of labour का मतलब क्या है, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, राइट। तो यहां पर भाई क्या होगा, सेल या टिश्यू जो है, मैं बात करूं टिश्यू ऑर्गन ऑर्गन सिस्टम को क्या कर दिया गया है, यहाँ पर उनको काम डिवाइड कर दिया गया है कि भाई आप जो टिश्यू हो आपको ये काम करना, आपको ये काम करना, इस ऑर्गन को ये काम करना है, इस ऑर्गन सिस्टम को ये काम करना है। तो यहाँ पर हर एक को अपना काम बांट दिया गया है, राइट। तो डिवीजन ऑफ लेबर किस में प्रेजेंट होता है, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में, और किस में प्रेजेंट नहीं होता, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में। ओके, चलिए, तो यहीं पर हमारा chapter overview and introduction वाला पार्ट खत्म होता है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको समझ में आ गया होगा कि हम चैप्टर में क्या-क्या कैसे कैसे पढ़ने वाले हैं और ncert क्या बोल रही है इसमें introduction पार्ट में। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलेगा। तो आप हमें यूट्यूब चैनल पे तो ऑलरेडी फॉलो कर रहे होंगे, ऐसा मैं सोच रही हूँ, और अगर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फटाफट पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, जिससे सारे के सारे अपडेट्स नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। डेली बेसिस पर आप प्रीमियर वीडियोस और लाइव वीडियोस अटेंड कर सके। और आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे पेज पर। तो आपको क्या करना है, सिंपली गूगल पे जाना है और टाइप करना है Magnet Brains. तो आपको यहाँ पर Magnet Brains के चैनल पे पूरा आपको किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ की हर क्लास की कंप्लीट कोर्स की प्लेलिस्ट मिल जाएगी और स्पेशली इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ क्लास के लिए यहाँ पर स्ट्रीम वाइज कंप्लीट कोर्स की प्लेलिस्ट रहेगी। और इस प्लेलिस्ट में हर एक चैप्टर का पूरा ncert वाला पार्ट, जो एडवांस थ्योरी है वो, प्लस आपका ncert solution, MCQs, MIQs, daily practice questions और साथ में आपको यहाँ पर मिलेंगे E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। और आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पर, that is W W dot magnet brains dot com. और आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स के थ्रू, जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. आप पहले जान लीजिए कि Magnet Brains के टॉप कोर्सेज के अलावा कि दो चैनल हैं Magnet Brains के, Hindi medium channel and English medium channel. Hindi medium channel पे ये सारे के सारे कोर्सेज आपको जो है हिंदी में अवेलेबल रहेंगे, वहीं पर इंग्लिश मीडियम चैनल पे सारे कोर्सेज आपको इंग्लिश में अवेलेबल रहेंगे। कौन-कौन से कोर्सेज हम यहाँ पर कवर कराते हैं, तो वो है CBSE बोर्ड। CBSE बोर्ड के साथ हम स्टेट बोर्ड्स की तैयारी भी कराते हैं, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board. इसके साथ ही Vedic maths, crash course and spoken English. ये सारे के सारे टॉप कोर्सेज Magnet Brains आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ 100% फ्री में कराता है। जी हाँ, आपने सही सुना और मैंने सही कहा, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास, किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो जुड़े रहिए मुझसे और Magnet Brains से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.